नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आ गई आपके लिए बहुत ही यूनिक रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ bachi Hui रोटियों की रेसिपी। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने बची हुई रोटियाँ ली हैं। अक्सर हमारे घर में रोटी बच जाती है तो हम सोचते हैं कि क्या बनाएं उसका, तो लोग खाना पसंद नहीं करते। तो इसलिए मैं सोची कि बची हुई रोटियों की रेसिपी आपके साथ शेयर करूं। तो आज बहुत ही महंगी रेसिपी बनेगी जो आप देखते रह जाएंगे और एक बार देखेंगे तो आप ज़रूर ट्राई करेंगे। बहुत ही आसान तरीके से बनेगी लेकिन बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे रोटी ली है रात की बची हुई। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पैन में मैंने घी डाल के गरम होने के लिए रख दिया है। आप ये घी में रोटियां फ्राई करेंगे ना तो बहुत टेस्टी बनेगी। तो मैं यहाँ पे रोटियों को घी में फ्राई कर रही हूँ और दोनों साइड से पलटते हुए हम रोटियों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब हम रोटियों को डालते हैं ना घी में या तेल में तो वो एकदम फूली फूली हो जाती है और बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगी। तो दोनों साइड से हम सारी रोटियों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसे देखने के बाद कोई यकीन नहीं करेगा कि ये बची हुई रोटियों की रेसिपी है। तो हम सारी रोटी को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे, एकदम क्रिस्पी फ्राई करना है, एकदम पापड़ की तरह। तो इसी तरीके से हम सारी रोटियों को बारी-बारी से फ्राई कर लेंगे एक-एक करके। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले और आप हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहें। तो अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो मेरी सारी रोटियां फ्राई हो चुकी हैं। तो देखिए एकदम पापड़ की तरह एकदम क्रिस्पी, इसकी आवाज़ से आपको लगेगा कि हाँ एकदम क्रिस्पी फ्राई हो गई है। इसी तरीके से हम सारी रोटियों को तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसे मिक्सी जार में डाल करके इसका फाइन पाउडर हम बना लेंगे। तो अगर आप चाहें तो रोटियों को बिना फ्राई किए हुए भी आप पीस सकते हैं, लेकिन इससे जो टेस्ट आएगा ना बहुत ही अच्छा आएगा, क्योंकि घी में जब हम रोटियों को फ्राई कर देंगे तो घी का फ्लेवर भी आएगा और घी में किसी चीज़ को बनाने से टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो घी की जगह आप तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। अगर घी नहीं है आपके पास तो आप रिफाइंड ऑयल में भी इसे फ्राई कर लीजिए और इसका हम पाउडर बना लेंगे।
अब हम यहाँ पैन रखे हैं गरम होने के लिए, उसमें हम डाल देंगे चार चम्मच के करीब चीनी। चीनी हम यहाँ पे आधा डालेंगे, आधा चीनी हम बाद में ऐड करेंगे। तो बिना पानी का इसे हमें पकाना है, हमें चीनी का कैरेमलाइज बना लेना है। तो इसे ब्राउन होने तक हम इसे पकाएंगे। जब चीनी का कलर ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें एक गिलास दूध ऐड करेंगे। इसी तरीके से ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो जलने की खुशबू आने लगेगी और टेस्ट एकदम बेकार हो जाएगा। तो अब हम इसमें ऐड कर दिए एक गिलास दूध और इसको लगातार चलाते हुए हम इसे पकाएंगे। अब इसमें हम चार पाँच बूंद नींबू की डाल देंगे, जिससे कि इसमें बहुत दानेदार आएगा टेक्सचर। और नींबू हमें ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो दूध फट जाएगा। और नींबू हमें चार पाँच बूंद ही बस डालना है ताकि ये दानेदार बने। और इसी तरह से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो तली में लग जाएगा। और इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक कटोरी डाल रही हूँ गड़ी का बुरादा। इससे जो इसमें टेस्ट आएगा ना, लगेगा ही नहीं कि ये रोटी से बनी हुई रेसिपी है। तो देखिए, और गैस का फ्लेम स्लो कर दें और इसे लगातार चलाएं। और इस अब इसमें हम ऐड करेंगे पीसी हुई रोटी। तो पीसी हुई रोटी को भी ऐड करके हम इसे लगातार चलाएंगे और एकदम फ्लेम स्लो रखेंगे। और अब इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे। तो आधा चीनी का मैं कैरेमलाइज बनाई थी और आधा चीनी इस तरीके से ऐड कर रही हूँ। अब इसको लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। जब चीनी मेल्ट होने लगेगी ना तो ये टेक्सचर गीला हो जाएगा। और इसमें दो चम्मच घी हम इसमें ऊपर से और डालेंगे और एक एक चम्मच करके हम घी डालते जाएंगे और लास्ट में भी घी डालेंगे तो शाइनिंग अच्छा आएगा। चीनी भी मेल्ट हो गया है और देखिए अच्छे तरीके से ये मिक्स भी हो गया है और सूखा हो गया है। इसी तरीके से हमें इसे बनाना है। तो देखिए इसका कलर देखने से कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम प्यारा लुक आया है, लग ही नहीं रहा है कि ये रोटी से बना हुआ है। अब हम इसको, अगर आपके पास केक मोल्ड है तो उसमें रखिए या कोई भी आपके पास कंटेनर हो इस तरह का तो उसमें आप इसे सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस तरह का कंटेनर लिया है प्लास्टिक का और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा घी और घी को अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे और फिर इसमें हम उसको सेट करने के लिए फैला देंगे। तो ये बहुत ही झटपट बनी हुई मिठाई है और फ्रेंड्स इस मिठाई को बनाने के बाद आप मार्केट से तो लाना भूल ही जाएंगे और एकदम कम सामान में और बची हुई रोटियों से ये मिठाई आप बनाएंगे और जब आप किसी को भी खिलाएंगे तो कोई यकीन नहीं करेगा कि ये रोटी की बनी हुई रेसिपी है। अगर आप चाहें तो ताज़ी रोटी से भी आप इसे बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे रात की bachi Hui रोटियों से बनाई हूँ। और इसी तरीके से इसे सेट कर लेना है और कुछ देर के लिए आप चाहें तो इसे फ्रीज में भी रख सकते हैं या ऐसे भी रख दीजिए ताकि ये ठंडा हो जाए अच्छी तरीके से।
अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे। थोड़ा सा टैप टैप करते हुए ये बहुत इजीली निकल जाएगा। और इसे निकाल करके इस पे और प्यारा लुक देने के लिए इसमें हम लगा लेंगे एक कुछ और चीज़, जिससे देखने में एकदम लगेगा कि ये मार्केट स्टाइल मिठाई बन करके तैयार हो गया है। तो इस पे हम लगाएंगे चांदी वर्क। अगर आपके पास चांदी वर्क है तो लगाइए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स से भी इसको सजा सकती हैं। ड्राई फ्रूट्स लगाने से भी अच्छा लगेगा, बहुत प्यारा लुक आएगा। लेकिन देखिए जो लुक आया है चांदी वर्क लगाने से, कितना एकदम अच्छा लग रहा है देखने में। एकदम लगेगा कि आप बाजार से ख़रीद के लाए हैं ये मिठाई। तो जब भी झटपट कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। अब हम इसे काट लेंगे। तो जिस शेप में आप इसे काटना चाहें काट लीजिए। मैं यहाँ पे तो इसे बर्फ़ी के शेप में ही काटूंगी। एकदम ये जैसे मार्केट में मिल्क केक मिलता है ना, उस तरीके से ये बनकर तैयार हुआ है। तो हम साइड से इसका ये वाला भाग निकाल देंगे ताकि शेप अच्छा निकले और इसको बड़े-बड़े साइज़ में हम काट लेंगे। तो देखिए इसी तरीके से काट लेना है। तो बहुत इजीली बन जाता है, बहुत ही आसान है बनाना। तो मैं ऐसी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ फ्रेंड्स जो बहुत आसानी से बन जाए और घर पे पड़े हुए सामान से आप इजीली इसे बना सकें। तो एक बर्फ़ी को मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि कितना दानेदार ये बना हुआ है और कितना देखने में प्यारा लग रहा है और खाने में तो फिर इसका जवाब ही नहीं, बहुत टेस्टी लगेगा और एकदम दानेदार हमारा मिल्क केक बन करके तैयार हो गया है। ये रोटी की बनी हुई मिठाई है फ्रेंड्स, कोई यकीन करेगा इसे देखने के बाद कि ये आपने रोटी से बनाया है। तो देखिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं और प्लेट पे डेकोरेट करके अब आपको हम दिखाते हैं कि कितनी अच्छी मिठाई बन करके तैयार हो गई है। तो इसी तरह से हम नई नई वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे फ्रेंड्स। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.